माज़कार, माई मावली हिंटी समाचाव में अपकोट सागाते हैं और माई उशेग इसमाई सविदान दिवन्स के असर पर माई मावली निज नेटवर्क दोरा अजिजित कारेकरम में विद्याप्टियों ने उप्सापुर्वत बादिया सरकारी स्कूल और कालेट के छात्रों ने अपनी परतीबा का पदेशन किया जबकि अल्य ने निबंद लेखन और चित्रे कला में उतकुष्ट पुटेशन किया अग्रेजी मराटी तेलवू और हिंदी में समीदान के महत्वा पर उनके भाशन पर बावशाली थे दिखाया ये जारा है कि सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले चात्रों में रशनात्म परतिबा होती है तर्ड प्राइज के वाइस नभी दोन मरिश्ट अखरा मैंने 8 दिवाज रात्र दिन आपले रखता चे पानी-पानी करूं त्यानी है सहीदान जगा चा कान्या कोप्रयात नमाज देले आहे सहीदान अची मोट मोट्य देशानी स्तुसी केली आहे अध्यक्षे श्री माननिया प्राचारिया साहेब आनी गुरुजन आनी माझे मित्रमेत्री नो आज सवीस नवेंबर भारतिय सविधान दीन या विश्यावमित दोन शब्द बोलना राहे तरी माझे काही चुपूल जाले अस्त्यास मला माफ करावे सविधान सविधान याचा अर्थ असा होतो की देशाचे नियामानी काईदे जादर संपूर्ण पने देशारा नियंत्रित केले जाओ शक्तो मनुन देशाला नियामानची आनी काईदानची गरद अस्ती जा बाबा साइबन ला या देशात सिक्षना साथी भुस्तक दिले जातना होते त्यास बाबा साइबन नी एक अशे भुस्तक लिले होते कि त्यास भुस्तक आवर आज संपुर्ण भारत जगत आहे आनि त्या भुस्तक आचे नाओ भारती सविधान अशे आहे हे सविधान लीना साथी दोन वर्ष अक्रा मैने अप्रा दिवस लागले होते 15 अगर सेखुन 27 चाड़िस रोजी जेवा आपले अला गृटिशांच ताबड़े अतुन स्वातंत्र मेलाले होते तो परंथ आपले देशाला सविधान न होते भारत एक लोकशाही प्रदान देश आहे आनि त्याचे सविधान जगातिल सर्वात मोटे आहे ती राज्य घटना सविधाने वारी 21-21 रोजी पास जाली आनि सविधाने वारी 21-15 रोजी पुर्ण पन्ने लागु जाली भारते सविधानाची पई ना तो उन्न मित्रुला अन्नरकी नमस्कारां ना पेर श्वेता ना एंतु एलतर कुमतु नानू राज्यांगा दिनोसवां पैपदी वाक्यलू व्यासां पंतोम्मेदी वंदला नालपैतोम्मेदी दो भारत राज्यांगानी अम्मोधींचिना सवरनान दिनांगा भारत राज्यांगा दिनोसवांणी जर्पो कुमतु नारू नवंबर इर्वयारव टेदी भारतिया ज्यातिया सेलोधीधं काकपोच्चु कानी इदी इप्पट की योगार निविस्टस्ताई चरित्रका अध्यापुक लंदरिकी नातोटी विद्ध्यार्किनी विद्ध्यार्तुलकु ना हुदया पूर्वक नमस्कारालू मुंदुग राज्यांगा दिनोसवा शुबाकांशलू राज्यांगम अंटे एमिटी ओक देशम लोनी प्रजलू पालकुलू पालना एंत्रंगम पाटी इंचे प्रम अत्युन्यत नियमा आवनिकलगिना चट्ट अन्नी राज्यांगम अंटारू राज्जांग मनेदी प्रजाप्रतिनिदुल बाध्यतलु मारियु देश राध कीया वेवस्तलनु तेलिया चेसे साधकमे राज्जांगम भारत राज्जांगम भारत देशानिकी सर्वोत कृष्टमयन चेट्टम लांटिदी भारत देशानिकी भारत राज्यंगं भारा गनतंत्र प्रदिपत्ती वच्चिंदी पंतमेजवंदल याबय जनवरी इर्वयारुना राज्यंग ममलु लोकी वच्चिन तर्वाता वसंत्र भारत देश सर्वसत्ताका मरियु प्रजास्वामिक गनतंत्र राज्यंग अवतरिंचिंदी, इंदु मूलंग मनमु प्रती समचरं गनतंत्र दिनच्चवमुग जर्पु कुन्टामु भारत प्रबुत्वा मिर्मानम एला उंडाली मरियु परिपालन एला चेयाली अने अम्षालनु राज्यांगम निर्देशिस्तुंदी, शासन वेवस्ता कार्य निर्वाहक वेवस्ता, न्याय वेवस्ता मरियु आया वेवस्तलक्कु मध्य एविदंग समन्वयम उंडाले अ 3.55 आर्टिकल्सु एनमेदी चेड्डियूलु 2.8 भागाल उन्दाई प्रस्तुतं 40.65 आर्टिकल्सु पन्नेंडु शेड्डियूलु 2.8 भागाल उन्दाई राज्यांगा शिल्पी अनी डीयार अंबेक्तर गारीनी मनमू पेरकोन वच्छनू राज जांगम रूपंग इंचडाने की अर्वे नालगू लख्षला खड़्चु चेशारू प्राशारा के प्रधानाचार्य जी को और यहाँ पर उपद्धिस सभी प्रधान उपद्धायों को मैं नमस्कार करती हूँ मैं यन तेजश्वी MPC फर्स्ट इयर में पढ़ती हूँ सबसे पहले मैं आप सभी को सम्विधान दिवस की शिपकामनाय देती हूँ सम्विधान दिवस हमारे भारत के गौरों को प्रतिमी दित्व करता है इसे लिखने में 2 साल 11 महिने और 18 दिन का वक्त लगा था इसमें 389 आर्टिकल और 12 अनसूचिया है इससे हमारे भारत का सम्विधान विश्व में सबसे लंबा लिखित सम्विधान कहलाता है यह हिंदी में ही नहीं बलकि अंग्रेजी में भी हातों से लिखकर उसे कैलिक्राम किया गया था हमारे सम्विधान 26 नवेंबर 1909 को तयार हुआ था इसलिए हम इस दिन को सम्विधान दिवस के रूप में मनाते हैं और 26 जनवरी 1950 को लागो किया गया था इसलिए उसे हम गनतंत्र दिवस के रूप में भी मनाते हैं इसे बाबा साहिब अंबेकर जी के नेत्रत्व में मनाया गया था आज का हमारा सम्विधान दिवस उन्हें याद करने का ही दिवस है उन्हें याद किये बिना आज का दिन आज का उल्ले हमारा अधूरा रहेगा अम्बेकर जी का मानना यहाँ था कि हमारे देश में अनेक विभीन विभीन प्रकार के वर्ग है उन सब में एक्ता लाना बहुत जरूरी है उन सब में समानता की सोच लाने के लिए उन्होंने एक अरक्षन नाम की प्रणाली लिखनी भी शुरू की थी आज हमारे देश में सबसे पहले 2015 में समविधान दिवस मनाया गया था ब्रिटीश राज्य से मुक्ती के बार हमारे देश को एक लोग तंत्र स्थापित करने की आवशक्ता हुई थी तब हमें हमारे देश में एक समविधान की में ये प्रीजिपल साहिप और गुरुजन वर्गा और महित्री नो मित्रों को सभी को मेरा नमस्कार मैं एक भारतिय सविधान पे गाना गाना चाहती हूँ कुछ चुग बोल हो गए तो मुझे माफ करना गीता पे हिंदू गीता पे हिंदू बाइबल पे कृष्चन और कुरान पे मुसल्मान चलता है ए मेरे दुनिया वालो तुन्हें बता दूँ सविधान पे सारा जहान चलता है गीता से चलता हूँ मैं चलता है पुरान से चलता है देश हमारा यह सविधान से गीता से चलता है देश हमारा यह सवीधान से गीता से चलता है बैँ, चलता है पुरा मानसे सबसे प्यार अग्यन कुमारा सवीधान है भाई सम्विधाल है भाई, सबसे प्यारा ग्रंत हुवारा सम्विधाल है भाई मराति लो एचिनलू, इंदी लो एचिनलू, वी लंधर कुड चाला चक्क माटळाड़ा मुख्यांगा मन मंद्रैं कूड इपार्त राज्यांगम अमल्लो कोच्छिन तरवाथा अन्टै अमोधींचिन तरवात मल्ली मनकू जनुवरी 26 अमल्लो कोच्छिन तरवाथा मन वा लेटी मनने हिपी पीटिकलो शेट राज़न स्फुनम अन्च साली अपड़ं चर्यंदि इक्ड़कोड मता-ग्रांथा लो लेनत्व वंप्टिगी मनने कुई राज़नमलो नी उन्दिया अन्नर ग्रंथमें गादू, मामुली अस्रीक समानत्वमों अनेटेट्वांटिदी, मनुक्त राज्यांगमें गल्पिंचटम अनेटेट्वांटेट्वांटे चरहिएंदू इपड़ जूरेटी, मुस्लीम्स, वल्लू, मजीलिलो, एवरूकुड इमामुल अनेटेट्वण्टिदी, लेडिस, महिलल अनेटेट्वांटिदी, लेडिस, अदेविधंग, चर्ची लोकोदा पाधर्स, अनेटेट्वण्टि वालो लेडि येदू, इवन, मन, देवालयल पूजारी स्री लेएदु तानी मने राज्यांगम कल्पिंच दाम जरीएंदि गापट्टी, मने कलाशाललो अत्तिर्कमा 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 उन्नरु गापट्टी. मनन कुड मन्दु साइल अविंगावनी गोड़ कुण्टु चिन्न अवकाशम मनुद रिंस्पाह सारगादु मरी वेदु कमलकु दूचिने को वाल्लु मरी मीर अंदर कुड नक्की अवकाशम मिच्च नंदुकु दुदु कुड अन्निवादल कुड़ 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 च्हdo व्य newcomों. तुद बियारनमइटक कुड़ कमलत नकुदु काशम मिच्च चुछoking कौछ ल Essvaharad कुड हमानि ऑफtatworks,तैजरग दिन अवर ट्वादय में हटा व्यक ननुब्स्टु सूख्ट गनिटु दुझर कें इनोन थ्पकाशम मिचाऑशम मैंवेथनि च्वु टल in two languages, English and Hindi. The constant assembly was the committee set to draw up the Indian Constitution or Samvidhan Divas. Dr. B. R. Ambedkar was the chairman of the Indian Constitution. Dr. B. R. Ambedkar is also known as the father of the Indian Constitution. Prime Minister Narendra Modi decided to celebrate on 26th of November as National Constitution Day in 2015 because it was 125th birthday anniversary of Dr. B. R. Ambedkar. The adoption of the Indian Constitution signified the complete removal of British rule. The Indian became the democratic republic after the adoption of the Indian Constitution. Thank you for giving this... We celebrate National Constitution Day or Samvidhan Divas on 26th November every year. The significance of this day is the term this day. In the year 1949, the Constitution Assembly of India adopted the Constitution. Happy Institutions Day. My name is Vanchita. I am going to speak about National Constitution Day. We accept the demand in 1940 of the Constitution. The Assembly was supposed to write the drug talk. The President of the Assembly was selected. Dr. Sanchita Nandasi and Dr. B. R. Ambedkar was selected. हैं दैल कि उडिएर टुज सजर्श निर्ट डिर्टेड़ नच्छ गज्टक्टावस बहुत है, बिए ठीकिसा कि पर विए टूटिक्षा, every year on the 26th of November of the Indian Constitution it was in the year 2015 by the June 28th of November of the year 5th of November of the It was the year of the year इरोजो क्वीज कॉंपिटेशन ब्राइंग एसे राइटेंग वन्टी रासी राजांगम गुरिंची तिरुस्कोडम जर्गिंदी कानि चाला मंदी की राजांगम आंटे पेमो इंका थेलेदू एटला हुंट अधि एवर रास्यारू एड़ू को रास्यारू आधि मख्यां चाला मंदी की राजांगम गुरिंची राजांगम गुरिंची राजांगम गुरिंची तिरुस्कोडम जर्गिंदी हमारी हिम्मत और आपकी जीत आप बने रहे हमारे साथ मायमावली हिंदी समाचार्थ